Hello students, welcome to cyton education. हम पढ़ रहे हैं chapter Sexual Reproduction in Flowering Plants, पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन। हम लास्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस कर चुके थे जो है फर्टिलाइजेशन को, कि एंजियोस्पर्म्स के अंदर जो है वो फर्टिलाइजेशन किस टाइप से होता है। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Endosperm. आज का टॉपिक है हमारा भ्रूण पोष Endosperm. हमने जो लास्ट टॉपिक जो है उसको हम थोड़ा सा रिकॉल करते हैं कि हमने लास्ट लेक्चर के अंदर ये पढ़ा था कि फर्टिलाइजेशन के एंड जो रिजल्टेंट था हमें वो मिला था, एक तो डिप्लॉइड जायगोट मिला था, युग्मनज मिला था, और जो है एक जो पोलर न्यूक्लियाई था, सेकेंडरी न्यूक्लियस जिसे हमने कहा था, वो सेकेंडरी न्यूक्लियस मेल गैमेट से फ्यूज होकर के जो है उसने ट्रिप्लॉइड, ट्रिप्लॉइड एक सेल का फॉर्मेशन किया था, जिसे हमने कहा था प्राइमरी Endosperm न्यूक्लियस का था, प्राथमिक भ्रूण पोषीय केंद्रक का था। ठीक है, आज हम ये पढ़ने जा रहे हैं कि जो वो ट्रिप्लॉइड, जो ट्रिपल फ्यूजन से एक ट्रिप्लॉइड प्राइमरी Endosperm न्यूक्लियस का फॉर्मेशन हुआ था, वो आगे जाकर के उसका डेवलपमेंट कैसे होता है और वो Endosperm में कैसे डेवलप हो जाता है। तो हम स्टार्ट करते हैं टॉपिक Endosperm, भ्रूण पोष। तो हमने लास्ट में पढ़ा था कि एक मेल गैमेट और सेकेंडरी न्यूक्लियस। सेकेंडरी न्यूक्लियस जो है वो डिप्लॉयड था, ठीक है, एंड मेल गैमेट क्या था, हैप्लॉइड स्ट्रक्चर थी, अगुणित संरचना थी, और इन दोनों ने ट्रिपल फ्यूजन किया था और ट्रिपल फ्यूजन करके त्रिक संलयन करा और एक ट्रिप्लॉइड सेल का फॉर्मेशन किया। ये है प्राइमरी Endosperm न्यूक्लियस। ठीक है, अब ये प्राइमरी Endosperm न्यूक्लियस जो है ये आगे जाके डेवलप होगा Endosperm में, ठीक है, भ्रूण पोष में होगा। जिस तरीके से इसका नाम है जो है भ्रूण पोष, भ्रूण मतलब कि embryo और पोष मतलब कि नरिशमेंट देना, पोषण देना, ठीक है ना। तो ये क्या करेगा कि जो हमने जाइगोट का फॉर्मेशन पढ़ा था उस, उस युग्मनज से जो है वो आगे जाकर के प्लांट का embryo बनेगा, प्लांट embryo बनेगा, पादप भ्रूण बनेगा, और उस embryo को नरिशमेंट देने का जो काम होगा वो Endosperm का होता है, ठीक है ना। तो जो एंडोस्पर्म्स हैं एंजियोस्पर्म के अंदर वो कितने टाइप्स के पाए जाते हैं?
तो यहाँ आप देख सकते हैं कि हमने कुछ डिफरेंट टाइप के जो है वो Endosperm की स्ट्रक्चर्स बना रखी है। तो एंजियोस्पर्म जो है इनके अंदर तीन टाइप्स के जो है आपको देखने को मिलेंगे Endosperm भ्रूणपोष। फर्स्ट जो है इसका टाइप वो है न्यूक्लियर Endosperm. न्यूक्लियर Endosperm केंद्रीय भ्रूणपोष। न्यूक्लियर Endosperm का क्या मीनिंग है? तो जो हमने बात करी कि प्राइमरी Endosperm न्यूक्लियस जो कि ट्रिप्लॉइड था वो आगे जाकर के क्या करेगा कि जब वो न्यूक्लियर Endosperm का फॉर्मेशन करेगा तो वो सबसे पहले फ्री न्यूक्लियर डिवीजन करता है, ठीक है ना। क्या करेगा? मुक्त केंद्र के विभाजन, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन करेगा और उसके रिजल्टेंट जो है हमें क्या देखने को मिलेगा कि खूब सारे न्यूक्लियस का फॉर्मेशन होगा। जिस तरीके से आप ये देख रहे हैं ये है न्यूक्लियर Endosperm. तो जो, जो प्राइमरी Endosperm सेल थी वो उसने क्या किया, डिवीजन किए और उसने फ्री न्यूक्लियर डिवीजन करके कुछ न्यूक्लियस का फॉर्मेशन किया। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि डिफरेंट टाइप्स के जो है वो न्यूक्लियस हमें देखने को मिल रहे हैं, केंद्रक का जो है निर्माण हो जाता है। फिर इसके बाद जो है आगे जाकर के ये न्यूक्लियस का फॉर्मेशन होता है, लेकिन इनके ऊपर न्यूक्लियस पे कभी भी वॉल का फॉर्मेशन नहीं होता, ठीक है ना। क्या होगा जो है स्टार्टिंग में जब इसमें फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होगा तो इसमें वॉल का फॉर्मेशन न्यूक्लियस पे नहीं होता है। फिर then इसमें हमें क्या दिखाई देने को मिलेगा कि एक वैक्यूल भी हमें प्रेजेंट होगी, रिक्तिका जो है यहाँ पे रिक्तिका का भी निर्माण होगा, वैक्यूल प्रेजेंट होती है। तो न्यूक्लियस का फॉर्मेशन हो गया एंड वैक्यूल प्रेजेंट है। बाद में आगे जाकर के जो है जब सारे न्यूक्लियस का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है ना, जब न्यूक्लियस का फॉर्मेशन हो चुका है उसके बाद में ये न्यूक्लियस जो है इनके, इन, जो है साइटोकाइनेसिस होना स्टार्ट होता है, कोशिका द्रव्य का विभाजन होना शुरू होता है। ये सारे के सारे कहाँ पे हो रहा है प्रोसेस? ये हो रहा है ओव्यूल के न्यूसेलस में। बीजांड का ऊतक जहाँ जो एम्ब्रियो सेक था उसके अंदर जो न्यूसेलस था वहाँ पर ये हो रहा है पूरा प्रोसेस। तो वो जो न्यूसेलस था वहाँ जो Endosperm का फॉर्मेशन हो रहा है तो वहाँ सबसे पहले न्यूक्लियर का फॉर्मेशन हुआ, फिर हुआ साइटोकाइनेसिस, ठीक है, कोशिका द्रव्य विभाजन। और ये साइटोकाइनेसिस होके हर एक न्यूक्लियस जो है वो कन्वर्ट हो गया सेल्स के अंदर। यहाँ आप देख सकते हैं कि ये एक एक हर एक न्यूक्लियस जो था वो वॉल का फॉर्मेशन कर लिया उसने, अपने चारों तरफ जो है कोशिका भित्ति का निर्माण कर लिया और ये बन गया जो है एक सेल में कन्वर्ट हो गया। तो यानी कि हमें ये देखने को मिला कि पहले जो ये Endosperm था वो क्या था, सिर्फ न्यूक्लियस था इसमें, इसीलिए इसको नाम दिया गया है न्यूक्लियर Endosperm. हालांकि इसमें बाद में जो है ये cellular स्टेज में आ जाता है, कोशिकीय अवस्था में आ जाता है, बट इसका, जो इसकी, जो फर्स्ट स्टेज है इस बेसिस पे इसको कहा गया है न्यूक्लियर Endosperm, ठीक है ना। तो ये क्या है, न्यूक्लियर Endosperm से। क्लियर है। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं cellular Endosperm की। सेकंड है कोशिकीय भ्रूणपोष। तो यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलेगा कि जो प्राइमरी Endosperm जो सेल है, इस प्राइमरी Endosperm सेल ने जो है वो डिवीजन करना स्टार्ट किया, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन करेगी, मुक्त केंद्र के विभाजन करती है ये सेल। और फिर उसके बाद में जब इन न्यूक्लियस का फॉर्मेशन हो रहा होता है तो उसी टाइम पर साइटोकाइनेसिस भी होना स्टार्ट हो जाता है, कोशिका द्रव्य का विभाजन भी उसी वक्त हो जाता है और उसके रिजल्टेंट जो है वॉल का फॉर्मेशन हो जाता है। तो यहाँ पर तो हमें देखने को मिला कि न्यूक्लियस बने, उसके बाद में सारे न्यूक्लियस पे वॉल बनी। यहाँ पे जैसे जैसे न्यूक्लियस बनते जाएंगे वो वैसे उसी तरीके से जो है उस पर वॉल का फॉर्मेशन भी हो जाएगा। तो ये स्टार्टिंग स्टेज से ही जो है, इनिशियल स्टेज से ये जो है हमेशा cellular स्टेज में रहेंगे, कोशिकीय अवस्था में रहते हैं। तो इसीलिए जो है इसे नाम दिया जाता है cellular Endosperm. Cellular Endosperm कोशिकीय भ्रूणपोष कहा जाता है इसको, ठीक है ना। अब नेक्स्ट जो थर्ड, थर्ड स्पेशल टाइप का जो पाया जाएगा एंजियोस्पर्म्स के अंदर Endosperm, वो है हेलोबियल Endosperm. हेलोबियल Endosperm जो है वो क्या है, तो वही प्राइमरी Endosperm सेल है, ठीक है ना, प्राइमरी Endosperm सेल है। तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलेगा, जो प्राइमरी Endosperm सेल है इसमें सबसे पहले साइटोकाइनेसिस होगा और ट्रांसवर्स, ट्रांसवर्स साइटोकाइनेसिस, अनुप्रस्थ कोशिका द्रव्य विभाजन देखने को मिलेगा। और इसके अंदर जो है ट्रांसवर्स साइटोकाइनेसिस होता है और दो सेल्स का फॉर्मेशन होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि दो सेल्स का फॉर्मेशन होगा। तो ये वो दो सेल्स हैं जो कि प्राइमरी Endosperm सेल ने ट्रांसवर्स डिवीजन करके बनाई है, ठीक है। फिर एक सेल जो होती है वो छोटी होती है, और ये चैलेजल पार्ट की सेल होती है, ठीक है ना। निभागीय जो भाग है जो हमने एम्ब्रियो सैक में पढ़ा था, चैलेजल पार्ट की सेल जो है वो क्या होती है, साइज में छोटी होती है। और जो माइक्रोपाइल वाले रीजन की, बीजांड द्वार वाले रीजन की जो कोशिका है वो छोटी होती है, ठीक है। तो ये क्या है, ये जो दो, दो बड़ी जो सेल्स है वो माइक्रोपाइल वाले रीजन की है और चैलेजल पार्ट वाली सेल्स छोटी होती है। नेक्स्ट इनके अंदर क्या होगा कि ये जो दोनों सेल्स हैं इसमें माइक्रोपाइलर रीजन वाली जो बड़ी सेल्स हैं इनकी वैक्यूल्स जो हैं, यहाँ आप देख सकते हैं कि ये वैक्यूल्स प्रेजेंट है, ठीक है, वैक्यूल्स प्रेजेंट है, रिक्तिकाएं। ये जो है वैक्यूल्स बड़ी हो जाती है और इस सेल के अंदर जो है वो डेवलपमेंट होना स्टार्ट होता है। और इसके अंदर हमें ये देखने को मिलेगा कि सबसे पहले जो है न्यूक्लियस का फॉर्मेशन होता है एंड फ्री न्यूक्लियर डिवीजन करके ये सेल जो है मुक्त केंद्र के विभाजन करके खूब सारे न्यूक्लियस का फॉर्मेशन करती है, केंद्रकों का निर्माण करती है। और ये न्यूक्लियस जो है इसने बनाए हैं उस पर वॉल का फॉर्मेशन भी हो जाता है, ठीक है ना, वॉल का फॉर्मेशन हो जाता है, कोशिका भित्ति का जो है वो निर्माण हो जाता है। तो यहाँ हमें क्या देखने को मिला कि इसमें न्यूक्लियर, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन भी हो रहा है, न्यूक्लियस का फॉर्मेशन हो रहा है, तो यानी कि ये न्यूक्लियर Endosperm के जैसा भी है, ठीक है। इसमें बाद में जो है वॉल का फॉर्मेशन भी हो जाता है, तो वॉल का फॉर्मेशन होने के बेसिस पे जो है, और यहाँ पे दो सेल्स बनी हैं, तो इसीलिए जो है इसे कहा, क्या कहा गया है, cellular Endosperm भी कहा गया है। तो हेलोबियल Endosperm जो होता है वो न्यूक्लियर Endosperm की जैसा भी होता है और cellular Endosperm की जैसा भी होता है। तो इस टाइप का जो Endosperm होगा वो हमेशा मोनोकॉट्स के अंदर पाया जाता है, मोनोकॉट्स में मिलेगा, एक बीजपत्रीय पादपों के अंदर देखने को मिलता है, और इसे न्यूक्लियर और जो cellular है इन दोनों का मिक्सचर कहा जाता है। क्लियर है? जो न्यूक्लियर Endosperm है इसकी एग्जाम्पल के बारे में बात करें तो जो न्यूक्लियर Endosperm है इसका एग्जाम्पल है coconut. तो जो coconut है, coconut के अंदर आपको दो पार्ट देखने को मिलते हैं। एक तो उसका जो वाइट वाला जो पार्ट है, जो जिसे हम कोकोनट मील बोलते हैं, तो कोकोनट मील के अंदर, ठीक है ना, कोकोनट मील के अंदर तो हमेशा जो Endosperm पाया जाता है वो होता है cellular Endosperm, कोशिकीय Endosperm पाया जाता है। और जो न्यूक्लियर Endosperm जो है वो हम कोकोनट मिल्क जो, जो कि एनर्जी ड्रिंक भी जिसे बोला जाता है, तो जो कोकोनट मिल्क है उसके अंदर जो Endosperm है, जो पोर्शन है, वो न्यूक्लियर Endosperm का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो coconut के अंदर जो मील है वो क्या है और कोकोनट मिल्क।
तो कोकोनट मील जो है वो cellular है, कोशिकीय है, और जो कोकोनट मिल्क है वो न्यूक्लियर है। ठीक है, तो ये तीन, तीन टाइप्स जो है वो Endosperm के आपको पढ़ने हैं। ये चीज़ जो है आपको एनसीईआरटी के अंदर मेंशन किया हुआ है कि आपको एक एक टॉपिक्स जो है वो किस तरीके से पढ़ने हैं, इनकी स्ट्रक्चर पता होनी चाहिए, डेवलपमेंट पता होना चाहिए कि कौन सा डिवीज़न कब होगा और इसका जो है कि किस किस के अंदर पाया जाता है, इसके एग्जाम्पल्स। ठीक है, अब नेक्स्ट बात करते हैं कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, Endosperm की इम्पोर्टेंस क्या होती है। तो जो Endosperm है वो बन रहा था embryo sac के अंदर, और embryo sac के अंदर जो जाइगोट का फॉर्मेशन हुआ था उससे प्लांट embryo बनेगा, और प्लांट embryo पादप भ्रूण को पोषण देने वाला जो, पोषण देने वाला जो मटेरियल है वो होता है Endosperm. तो Endosperm जो है वो उस प्लांट embryo को nutrition देने का काम करता है। ठीक है, और Endosperm जो है वो किसके अंदर होगा, ओव्यूल के अंदर होता है। तो ओव्यूल जो है वो बेसिकली सीड के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। तो सीड के अंदर प्लांट embryo हुआ और प्लांट embryo को पोषण कौन दे रहा है, Endosperm. ठीक है, अब हमेशा ऐसा नहीं होता कि हर सीड के अंदर जो है वो Endosperm हमेशा रहे। ठीक है, तो जब प्लांट embryo जो है वो डेवलप होता है और सीड के अंदर तो कुछ ऐसी कंडीशन आती है कि जब Endosperm जो है वो हमेशा रहता है, और कुछ ऐसी कंडीशन है कि जब Endosperm नहीं रहता, वो जो है nutrition देके ख़त्म हो जाता है। ठीक है, तो ऐसे सीड, ऐसे सीड जिनके अंदर प्लांट embryo जो है वो डेवलप होने के बाद भी Endosperm बना रहता है, उन्हें कहते हैं हम एल्बुमिनस सीड कहते हैं। ठीक है, क्या कहेंगे उन्हें, एल्बुमिनस सीड। तो जिनके अंदर Endosperm जिन सीड के अंदर है उन्हें एल्बुमिनस सीड बोलते हैं, भ्रूण पोषीय बीज कहते हैं। और जब nutrition देने के बाद अगर, अगर जो Endosperm है वो अगर डीजनरेट हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, तो उसे हम कहते हैं नॉन एल्बुमिनस सीड्स कहते हैं, नॉन एल्बुमिनस सीड। ठीक है, एल्बुमिनस सीड जो है इसके एग्जाम्पल है कैस्टर, कैस्टर और जितने भी अनाज है, सीरियल्स है, उनके अंदर हमें क्या देखने को मिलते हैं, एल्बुमिनस सीड देखने को मिलते हैं। नॉन एल्बुमिनस सीड्स जो हैं ये हमें देखने को मिलेंगे सनफ्लावर के अंदर देखने को मिलेंगे। ठीक है, सनफ्लावर के अंदर, पी में और बीन्स के अंदर जो है हमें नॉन एल्बुमिनस सीड्स देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे अपना जो है टॉपिक Endosperm कंप्लीट होता है। तो आगे का जो है नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम नेक्स्ट टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे। तब तक आप मेहनत करते रहो, पढ़ते रहो। Thank you, all the best.